तो गाइस देखो आज मैं आप लोगों के साथ R one five V three B S four का एक ownership review शेयर करने वाला हूँ। बेसिकली मेरे दोस्त की ये बाइक थी जिसके ऊपर आप लोगों ने ड्रैग रेस देखी होगी, मिस्टर सलमान। तो भाई सलमान आप हेलो कर दो सबसे पहले। मैं मैं बताता हूँ सलमान कौन है।
हेलो।
मेरे साथ स्कूल में पढ़ा करता था जब हम नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ तक ये मतलब साथ में सेम स्कूल में पढ़ा था, वहाँ से मैं इसको जानता हूँ। तो सलमान सबसे पहले कि मतलब ये आर वन फाइव तूने कब खरीदी थी?
समथिंग दो साल पहले।
मतलब दो हज़ार उन्नीस में।
हाँ।
दो हज़ार उन्नीस में। तो मतलब आर वन फाइव ही क्यों खरीदी तूने?
पसंद थी ऐसी।
मतलब क्या चीज़, लुक्स क्या क्या नहीं?
लुक्स नहीं, इस वाली मॉडल के लुक्स भी अच्छी है, पावर भी अच्छी है और प्लस स्टेबिलिटी बहुत अच्छी है गाड़ी की, ब्रेकिंग बहुत अच्छी है गाड़ी, स्टेबल हो जाती है कहीं पे भी, जितनी भी स्पीड में हो, कंट्रोलिंग बहुत अच्छी है गाड़ी की।
ठीक है, हाँ ये बात तो है। ओके, हम्म, कंट्रोलिंग बहुत बेहतरीन है, एकदम ओपी। और भाई इसकी जो ये R one five V three है, ये है बी एस फोर वेरिएंट है। लगभग कितनी चला ली?
उन्नीस हज़ार।
दो साल में उन्नीस हज़ार चला ली भाई, एक बार दिखा देता हूँ, उन्नीस हज़ार दो सौ दस किलोमीटर। आज तक बाइक के अंदर कोई बड़ी PROBLEM समस्या कुछ आई है?
नहीं, इंजन से रिलेटेड तो कोई चीज़ मतलब छोटी मोटी तो रहती रहती है।
नहीं, वो बेसिक तो देखो छोटी मोटी तो आती है,
हाँ वो तो बाकी कोई दिक्कत नहीं आई गाड़ी में आज तक।
कोई भी दिक्कत नहीं आई। और तू तो चलाता ही बहुत रफ है इसे, देख रहे हो भाई कितनी रफ चलाता है।
हाँ।
मैं उसका नमूना दिखा देता हूँ। सस्पेंशन लीक हुई पड़ी है, अभी सर्विस नहीं करवाई इसने, पीछे का टायर पूरा खत्म कर दिया। अभी परसों ही टायर खरीद के लाया तो इत्तेफाक से करोल बाग में मेरे को मिला था, तो इसने कौन सा टायर लिया? मिशलिन लिया है।
हाँ मिशलिन।
हाँ मिशलिन का टायर लिया, उसका भी रिस्पॉन्स आप लोगों को बताऊंगा कैसा रहता है कैसा नहीं रहता है। तो सबसे बड़ी चीज़ सलमान, आर एस टू हंड्रेड क्यों नहीं देखी थी बजाज?
भाई बजाज पे थोड़ा विश्वास नहीं है उतना।
मतलब यहाँ वहाँ जितना नहीं है।
हाँ। इसका जो इंजन है ये एक जहर है।
हम्म जी
बजाज का जो इंजन है जल्दी बोल जाता है।
ये बात हर कोई बोलता है, थोड़ा दिमाग में रहती है।
हाँ।
अच्छा अच्छा ठीक है, ये बात रही। दूसरी चीज़, अब एक बात बता, जैसे आज की डेट में तू yamaha यूज़ कर रहा है, आ, अगर मैं तेरे से बोलूँ कि कोई बजाज की कोई इस सेगमेंट से अच्छी सेगमेंट की बाइक आ रही है, वो परचेस करेगा या यही परचेस करेगा?
हम्म। नहीं यही करूँगा क्योंकि इसका माइलेज भी सही है, सिटी में भी सही दे देती है और परफॉर्मेंस भी सही है जितनी चाहिए हमें।
ठीक है, हाँ,
कोई मतलब खास एकदम बढ़ के नहीं, सुपर बाइक तो नहीं है।
और डेढ़ सौ सीसी के हिसाब से दो सौ सीसी की परफॉर्मेंस देती है।
हाँ दो सौ सीसी की गाड़ी आराम से हरा देती है, अपाची वन सिक्सटी हो गई, वन एटी हो गई, हार जाती है आराम।
हाँ हाँ, वोट लगा देती है। आर वन फाइव को लोगों का ना खरीदने का सबसे बड़ा रीज़न रहता है कि बैठो तो भाई कमर में दर्द देती है। एक बार बैठ के दिखा
कोई दिक्कत नहीं है, शुरू शुरू में सबके रहेगा, मैं बता रहा हूँ सबके होगा।
शुरू शुरू में।
जो सब शुरू शुरू में पहली बार चलाएगा उसे, उसके हाथ में यहाँ पर दर्द होगा, यहाँ पर लाइनिंग आ जाएगी।
हाँ हाँ, हर कोई कहता है कि यहाँ पे दर्द होता है ना, इस वजह से लोग इस बाइक को खरीदते नहीं है,
हाँ उसके बाद चलाते चलाते मतलब आदत पड़ जाएगी बंदे की।
यूज टू हो जाते हैं।
हाँ मतलब आदत हो जाएगी,
तो मतलब तेरे को इस चीज़ से कोई दिक्कत नहीं है। और जिनकी जैसे तेरी हाइट भी ठीक ठाक है, मेरे जैसी तेरी हाइट है, तो हम लोगों को इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होती।
कोई दिक्कत नहीं। हम्म।
जिनकी हाइट ज़्यादा है, जिनकी थोड़ी सी कम है, उनको थोड़ा ज़्यादा PROBLEM होता है, जो थोड़े से हेल्दी होते हैं उनको।
हम्म। हाँ जिसके पेट वेट रहता है उसके यहाँ पर मतलब
हाँ हाँ, वो टंकी में थोड़ा टच होता है तो वहाँ थोड़ा PROBLEM आता है। बाकी एक चीज़ और बता, जैसे कि तेरी इतने ज़बरदस्त इसके एरोडायनामिक्स है, कभी आज तक मोड़ों पे इसको झुकाई है?
नहीं उस टाइप का तो कुछ नहीं किया है।
मोड़ पे आराम से झुका। अच्छा अच्छा अभी तूने लीनिंग वगैरह ट्राई नहीं करी।
आ, कुछ नहीं है कि स्क्रैच नहीं है गाड़ी पे।
तो आज तक गिरी विरी तो नहीं है ये? मतलब जो भी कुछ है बस वो गंदी हो रही है और कुछ नहीं है। अच्छा आज तक आज तक इसमें दिक्कतें क्या आ रही हैं तेरे को?
आ, सर्विस मांग रही है।
प्रॉब्लम्स
कोई दिक्कत नहीं आई गाड़ी में।
कोई भी।
कोई भी नहीं आई।
इंजन को लेके, क्लच प्लेट को लेके।
इंजन की तो आप अभी तक कुछ भी नहीं है। इंजन से एक मतलब एक स्क्रू नहीं खुला इंजन का।
और क्लच प्लेट?
क्लच प्लेट भी वही चल रही है।
बिल्कुल वही, कोई दिक्कत नहीं।
वही।
और जब से नई खरीदी है तब से स्लो चलाता था या शुरू से ही भगानी शुरू रखी है इसे?
कुत्ते की तरह चल रही है गाड़ी।
<laughs> और यार देखना, लोग हमें कह रहे थे कि हमारी आरएस की क्लच प्लेट खराब हो गई थी। लोग कह रहे थे कि भाई तुम गलत चलाते हो चलाते हो। भाई देखना, ये भी तो भाई, ये भी तो चला रहा है बंदा, बता रहा है देखो कैसे चलाई है उसने। बाकी इसमें सिक्स स्पीड का
मैंने वन फोर्टी फाइव टच कर रखी है इसे।
वन फोर्टी फाइव और वन फोर्टी फाइव पे स्टेबिलिटी कैसी है इसकी?
एक नंबर।
एक नंबर, मतलब कोई इधर उधर कुछ नहीं भागती।
कुछ नहीं।
और ब्रेकिंग कैसी है इसकी?
ब्रेकिंग एक नंबर। कंट्रोलिंग तो बहुत प्यारी है गाड़ी की।
कंट्रोलिंग, हाँ कंट्रोलिंग में तो भाई ये हकीकत बात कह रहा है भाई, कंट्रोलिंग को लेकर आर वन फाइव की आज तक कोई किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत नहीं है। कंट्रोलिंग को लेकर तो कोई समस्या ही नहीं है। जैसे इसके अंदर देखिए एलईडी लाइट्स आती हैं भाई, देखो जो एलईडी है ना फ्रंट से इनका लुक तो बहुत ही प्यारा आता है। रात में इन पर रोड कितनी दिखा पाती हैं ये।
सही है बिल्कुल।
लोग कहते हैं कि इसकी जो लाइट है ना वो इतनी पावरफुल नहीं है।
नहीं नहीं सही है। मतलब देखो शहरों में तो लाइट लगी रहती है, वैसे कोई ज़्यादा मोटा रोल नहीं है उस लाइट का, लेकिन सही है।
हाँ अच्छा, मतलब भाई का कहना है कि हाँ देखो सही बात है, अगर आप मेट्रो सिटी से बिलोंग करते हैं तो लाइट्स होती ही हैं रोड पे, उस हिसाब से ठीक परफॉर्म करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ वो तो है ही है। ठीक ही है, कोई दिक्कत नहीं, आज तक तो नहीं आई कोई दिक्कत।
और आर वन फाइव के साथ एक स्टोरी और है, देख पीछे आ, जो इसके इंडिकेटर्स हैं ये लटक जाते हैं कुछ दिनों के बाद, नीचे को ऐसे टेढ़े हो जाते हैं ये, उनका क्या कहना है तेरा?
नहीं मेरा तो अभी तक कुछ नहीं हुआ।
तेरा ठीक है गाइस।
हाँ।
देखो आर वन फाइव की जो इंडिकेटर है जैसे चलती है, देखिए थोड़ा थोड़ा सा लटकना शुरू नहीं हो गया, देख यहाँ से,
हाँ वो भाई दो साल हो गए गाड़ी के भी तो देखो। ये तो कभी कभी मतलब कहीं लग गए ये वो बच हाँ बच्चे उच्चे कर देते हैं।
ये देख, ये देख, थोड़ा ट्रैफिक व्रैफिक में ये तूने चेंज करवाया क्या कोई सा?
नहीं।
ये देख इसकी लेंथ थोड़ी, अच्छा रबड़ चेंज हुई हुई होगी तेरी, है ना?
नहीं अंदर घुसेट रखी होगी ये।
अच्छा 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 चल अंदर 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 कभी फिर लटक जाए तो भाई ये ऐसा कुछ इसका रिस्पॉन्स है।
हम्म।
ऐसा नहीं लगता कि इसकी साउंड और मस्त होनी चाहिए थी, आवाज़, ये आवाज़ ठीक है।
आवाज़ ठीक है बाकी एग्जॉस्ट लगा नहीं सकते चलान का वो है।
हाँ भाई दिल्ली में रहने वालों के लिए तो एग्जॉस्ट, हाँ हाँ इसमें लिमिटर नहीं है ना कोई, मतलब जैसे एक्सीलेटर दो कहीं पे आके अपने आप पावर कट मार दिया था कुछ करती है, लिमिटर नहीं है, मतलब मस्त भागती है एकदम, ओके रिपोर्ट है।
हाँ प्लस उससे माइलेज भी घट जाता है इसलिए घर वाले बोलते हैं भाई कि रहने दो। नहीं।
तो तूने इस पर मॉडिफिकेशन क्यों नहीं करवाई? आर वन फाइव पे तो बहुत मॉडिफिकेशन होती है, दुनिया भर की होती है।
शौक ही नहीं है।
अरे भैया शौक ही नहीं है। <laughs> मतलब कुछ भी कुछ भी नहीं करवा रखा, देखो ना इनने फ्लैशर लगवा रखा,
बिल्कुल कंपनी की गाड़ी है अभी तक इस पे बाहर से कुछ भी काम नहीं हुआ।
बिल्कुल स्टॉक है, टोटली स्टॉक है, टोटली एकदम।
स्टॉक स्टॉक है।
तो अगर आज की डेट में मैं तेरे से कहूँ उसको बेच दे, बेचेगा?
नहीं भाई बेचूँगा तो नहीं।
नहीं बेचेगा। <laughs> मुंह मांगे पैसे मिले तब भी नहीं,
नहीं बेचूँगा भाई।
बिल्कुल भी नहीं। भाई देख लो भाई आर वन फाइव का ये है भाई yamaha का क्रेज। एक चीज़ और बता, जैसे कि इसमें कभी तेरे को ऐसा लगता है कि वाइब्रेट कर रहे हैं, कहीं से वाइब्रेशन की आवाज़ आ रही है एक्सीलेटर देने पे, हैंडल पे से, या फिर इनके ऊपर से पैरों में वाइब्रेशन आ रही हो?
हम्म। नहीं नहीं।
कुछ भी नहीं।
वाइब्रेट आज तक नहीं हुई कोई भी चीज़।
भाई देखो yamaha की यही रिफाइनमेंट है, जो बंदा अगर एक बार yamaha के साथ चला जाता है ना, यही सारी चीज़ें होती है जिस वजह से भाई बंदे को दोबारा yamaha की तरफ मतलब कंपनी खींच के ले जाती है। अब अगर yamaha मान लिया आर वन फाइव में ढाई सौ ढाई सौ निकाल दे तो तू तो ले लेगा आंख बंद करके बिना कुछ देखे।
हाँ जब चला ही रखी है उसकी कंपनी की गाड़ी,
वही मतलब कितने दो साल में तेरे को इसने बाइक ने पूरा फुल खुश कर रखा है।
फुल खुश कर रखा, आज तक कभी धोखा ही नहीं दिया।
सही बात है।
जैसे कि और होती है गाड़ी धोखा वोखा दे देती है, बंदा कहता है चलो बेच दो, अच्छा नहीं है, इंजन में दिक्कत आती रहती है।
हम्म हाँ गुस्सा हो गया क्लच के।
हाँ इसीलिए आज तक कभी धोखा ही नहीं दिया इसलिए।
नहीं ये भी बात ठीक है। तू कह रहा था तूने एक्सीलेटर की तार चेंज करवाई है?
हाँ वो एक्सीलेटर की तार बच्चों ने ऐड दी थी उसकी वजह से।
अच्छा बच्चों ने ख़राब कर दी थी इस वजह से।
हाँ बच्चों ने कर दिया, फिर चेंज करानी पड़ी।
हम्म और ओके ओके ओके। और ब्लैक कलर में तो भाई ये ब्लैक ब्यूटी कह सकते हैं इस गाड़ी, इस बाइक को, सॉरी गाड़ी को नहीं, this is a bike.
हम्म
और एक चीज़ और है, तूने इसके अंदर जो नए टायर लिए कितने के पड़े हैं?
नेट आर फाइव थाउजेंड के।
पाँच हज़ार रुपये के पड़े हैं, तो उनका रिस्पॉन्स तो मैं बाद में बताऊंगा। अच्छा और इसकी यार ये प्लास्टिक को भी लेके बहुत कहते हैं कि प्लास्टिक है, टूट जाती है, चटक जाती है, ऐसा मतलब क्या कहना है?
हम्म सेट हो जाएगा। नहीं आज तक कुछ नहीं है, देख लो आप,
मतलब बंदे कहते हैं ना कि इसकी फाइबर बॉडी है, पूरी फाइबर है, और इसकी फेयरिंग वगैरह तो नहीं हिली कहीं से।
कुछ नहीं है, आप देख लो ना, दो साल हो गए गाड़ी को।
सही बात है यार। और ये तो गंदी भी बहुत करके रखता है यार, मतलब जैसे मेरी बाइक थोड़ी गंदी रहती है, ऐसी ये भी गंदी सी रखता है।
हाँ
तो भाई वो भी चीज़ सही है। मतलब किसी तरफ से भाई देखो बाइक में कोई चक्कर नहीं लग रहा मुझे भी। जब सही बात है, जब मैंने इसकी बाइक देखी थी ना, इसने एक दिन बहुत गंदी कर रखी, मैंने कहा क्या कर रखा है ये, कह रहा भाई सर्विस करवाऊंगा, तो इसने भी सर्विस तो नहीं करवाई मगर साफ करके लिया, और सर्विसिंग होने के बाद इसकी परफॉर्मेंस और अच्छी हो जाएगी।
एक स्क्रैच नहीं गाड़ी पे।
सर्विस कॉस्ट कितनी आती है इसकी?
सर्विस कॉस्ट समथिंग जब ज़्यादा जनरल तो ढाई हज़ार तीन हज़ार में हो जाती है जनरल,
बस। और इंजन ऑयल कौन सा डलवाता है इसमें?
वही yamaha का शोरूम पे।
अच्छा yamaha का ही डाल के देते हैं वो। और वो बाहर का इंजन ऑयल डलवाने की लगाए कभी जरूरत पड़ी है या yamaha का मस्त है?
नहीं आज तक सारे भी जितनी भी सर्विस हुई है सारी कंपनी में हुई है।
अच्छा मतलब तो yamaha का इंजन ऑयल बेस्ट है।
बेस्ट
जैसे बजाज में हमारे इसमें अगर बजाज का डलवाएं तो बेकार इंजन ऑयल एकदम घटिया।
है।
हाँ बेकार, उसमें वाइब्रेशंस बहुत आती हैं। तो इसमें सारी कंपनी से हुई है।
नहीं अभी तक तो हमारी सारी कंपनी से ही हुई।
मतलब सर्विसिंग कॉस्ट बता रहे हैं लौंडा दो मतलब ढाई तीन हज़ार रुपये आ जाती है।
ढाई तीन हज़ार रुपये आए समथिंग जनरल बता रहा हूँ, बाकी जैसे कि कभी डिस्पैड उस्पैड चेंज कराने पड़े तो।
हाँ जन वो तो देखो अपने ऊपर है ना कि तुम कैसे ब्रेक लगा रहे हो, कैसे डिस्पैड घिस रहे हो, वो तो एक अलग चीज़ हो गई।
हाँ मतलब हाँ
वरना नॉर्मली जो कूलेंट चेंज होता है, एयर फिल्टर विल्टर, उनकी कुल मिला के ढाई से तीन हज़ार रुपये सर्विसिंग हो जाती है।
हाँ इससे में हो जाती है।
तो यार फिर तो यार ये बहुत वैल्यू फॉर मनी बाइक है। और एवरेज क्या देती है ये?
एवरेज तो भाई समथिंग समथिंग थर्टी फाइव अब
थर्टी फाइव अब हाँ यार ये चालीस पैंतालीस भी दे देती है ये।
हाँ दे देती है क्योंकि रिजर्व में ही बहुत चलती है गाड़ी।
डेढ़ सौ सीसी का इंजन एक सौ पचपन, वो भी एक रीज़न है। तो भाई देखो इस बाइक के साथ, और इसमें फीचर्स भी बहुत हैं, जैसे इसका स्लीपर क्लच है, उसका क्या कहना है?
हाँ
क्लच कैसा है?
बहुत प्यारा क्लच है, क्लच तो बहुत प्यारा है, बिल्कुल मक्खन
मतलब क्लच के आगे तो भाई मतलब मैं कह रहा हूँ ये देख रहे हो भाई, ये है इसका क्लच कितना स्मूथ है यार भाई।
बहुत।
इसमें जो मतलब कंपनी पैसे लेती है ना, कितने की ली थी तूने?
वन लाख एटी सिक्स थाउजेंड की पड़ी थी समथिंग।
एटी सिक्स की। जब एटी सिक्स की कहाँ पड़ी होगी यार, सेवेंटी एट की तो शायद अब आ रही है।
हाँ एटी सिक्स की थी, किस्त के साथ बता रहा हूँ ना।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो नहीं ऑन रोड बता कितने की ली थी?
ऑन रोड तो ध्यान नहीं है भाई।
अच्छा ये भाई ईएमआई वगैरह जोड़ के बता रहा है, वो सारी चीज़ें नहीं। तो मतलब मेरे हिसाब से तूने ज़्यादा ज़्यादा एक साठ पैंसठ की ली होगी।
हाँ इतने की तो होगी, बीस पच्चीस हज़ार रुपये ब्याज लगा होगा।
हाँ इतना लग गया होगा तो ठीक है भाई देखो।
नहीं ऑन रोड मतलब ब्याज लेके वन एटी सिक्स की पड़ी थी गाड़ी।
अच्छा अच्छा ओवरऑल बता रहा है ये 186 की, क्योंकि 178 की तो ये अभी आ रही है ना।
हाँ। हाँ।
वही मैंने कहा यार 186 की कैसे पड़ जाएगी, तो वो बात इसकी है। और बाकी इसके अंदर देखो फीचर्स भी बहुत है, इसके अंदर नाम वगैरह भी लिखा आता है ना।
हाँ वो करना पड़ता लेकिन मैंने कर नहीं रखा।
अच्छा करना पड़ता है। इसमें देखो गियर शिफ्ट इंडिकेटर भी आता है, गियर इंडिकेटर न्यूट्रल करिए उसको।
न्यूट्रल ही है।
देखो भाई थर्ड गियर, अच्छा न्यूट्रल में कुछ नहीं दिखाती और गियर डाल दो तो दिखाती है।
नहीं नहीं न्यूट्रल पे ये आ गया।
अच्छा न्यूट्रल पे, अच्छा न्यूट्रल पे कुछ नहीं दिखाती, सिर्फ एरो आता है। ये एक्सेलरेशन हो गया, यहाँ पे ट्रिप मीटर हो गया और बाकी स्पीड, और ये यहाँ पे अपना फ्यूल। तो भाई नॉर्मल यार बाइक मस्त है यार, है ना, वैल्यू फॉर मनी भी है।
वैल्यू फॉर मनी है। जिसको परफॉर्मेंस चाहिए थोड़ी सी डेढ़ सौ सीसी में, उसके लिए तो बस।
हाँ डेढ़ सौ से दो सौ सीसी के बीच में जो देख रहा है
हाँ डेढ़ सौ अपाचे उपाचे से तो बढ़िया ही है।
उसे तो बहुत बेटर है यार।
हाँ।
अगर थोड़ा पतला बंदा है ना हमारे जैसा तो उसको कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा हेल्दी होगा उसको थोड़ी दिक्कत आ सकती है, बाकी ऐसा जैसी कोई दिक्कत है नहीं।
हाँ। हम्म,
ठीक है, तो मतलब आपका कहना यह है मिस्टर सलमान का कि आर वन फाइव लेने वाला बंदा ले सकता है, टेंशन वाली कोई चीज़ नहीं है, बाइक अच्छी है।
हाँ जी। हाँ भाई कोई दिक्कत नहीं है, इंजन भी बस बेस्ट है, गाड़ी भी।
सबसे बड़ी चीज़ बाइक का इंजन ही है।
इंजन ही आज तक एक स्क्रू नहीं लगा गाड़ी में, अब सोच लो दो ढाई साल हो गए, दो साल।
और भाई देख लो, आपको पता है भाई लड़के थोड़ी रफी चलाते हैं, तो वो भी एक चीज़ है, उस चीज़ को भी कैसे भूल सकते हैं। और ये तो बहुत रफ चलाता है भाई, मैंने खुद ही से कितनी बार देखा चलाते हुए। तो भाई ठीक है, आज का वीडियो ऐसा ही था, अच्छा लगा हो तो लाइक कर सकते हो, शेयर सब्सक्राइब कर देना। Okay mister Salman, okay.
okay.